तो ये जो वीडियो है दोस्तों ये होने वाली है मेरे उन बिगिनर दोस्तों के लिए जो चाहते हैं कि वो अपना एक कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स ड्राइंग का जो है करते हुए चलें। लाइक उनको ये पता रहे कि from day one to day last उन्हें किस तरीके से दोस्तों अपना जो एक कोर्स है वो कंप्लीट करते हुए चलना है। ठीक है दोस्तों, तो मेरा यही मकसद है अब इस वीडियो के थ्रू कि हम इस पूरे वीक में मैं आपको पूरे फंडामेंटल्स ऑफ जो आर्ट है वो सिखाने वाला हूँ। तो आज हम जो शुरू करने वाले हैं दोस्तों वो लाइन और टोन है, यानी कि हम सीखेंगे कि दोस्तों डे वन में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, प्लस ये जो दोनों टर्म्स हैं लाइन एंड टोन ये आपकी किस तरीके से काम करती है। क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आपको कोई भी चीज़ बनानी है, किसी भी चीज़ को आपको आकार देना है, राइट, तो उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ती है लाइनों की। और उस आकार को सपोज करिए जैसे आप आइज़ बनाते हैं या आप कोई बॉक्स बनाते हैं, राइट, तो कुछ भी चीज़ आप बनाते हैं तो उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ती है कि आप उनको बेसिक शेप्स के अकॉर्डिंग या फिर लाइनों के अकॉर्डिंग आप उनकी शेप बनाते हैं, फिर उसको शेडिंग करके आप रियल बनाते हैं। तो बेसिक फंडामेंटल्स ऑफ आर्ट में ये सीखने को मिलता है कि ये जो डिफरेंट ग्रेड ऑफ पेंसिल है from H B to ten B, ये किस तरीके से आप यूज़ करने चाहिए आप लोगों को, प्लस आ, किस तरीके से ये पेंसिलें आपकी हेल्प करती हैं with different type of topics. क्योंकि एक बिगिनर के लिए बहुत सारे टॉपिक हैं स्टार्ट करने के लिए, तो कन्फ्यूज़न उसके लिए हमेशा से यही रहती है कि यार आ, शुरू कैसे किया जाए, मैं पोर्ट्रेट से शुरू करूं या फिर मैं स्टिल लाइफ शुरू करूं या फिर मैं लैंडस्केप शुरू करूं, क्या शुरू करना चाहिए। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आपकी लाइन किस तरीके से काम करती है, then उसके बाद हम अपना प्रोसीजर शुरू करेंगे। Portrait, still life and landscape तीनों टॉपिकों को हम कवर अप करते हुए चलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है आप लोग भी अच्छे से काम सीखेंगे और इस पूरे वीक आप लोग भी एक्टिव रहेंगे। तो कोशिश करिएगा दोस्तों, बने रहें और स्केचिंग करते रहें। चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने के लिए दोस्तों देखिए, यहाँ सबसे पहले मैं आपको अपनी स्केचबुक दिखा देता हूँ। जो मैं अभी यूज़ करने वाला हूँ वो है कैंसन ब्रांड की। आप देख सकते हैं ब्रांड मेरा कैंसन है और एक सौ अस्सी जी एस एम ये जो है शीट है। थिकनेस जो है वो जी एस एम में काउंट की जाती है और थर्टी पेजेस हैं। ये साइज़ जो है ए थ्री है। तो स्केचबुक टूर में एक छोटा सा स्केचबुक आप देख सकते हैं। ये मेरा सबसे पहला पेज है दोस्तों। तो जी ये सारे जो मैंने बनाए हुए हैं ग्रेफाइट स्केचेस हैं। ये भी जो है हेयर ड्राइंग मैंने डाली हुई है यूट्यूब पे, आप चेक कर सकते हैं। ये ग्रेफाइट और चारकोल का जो है मिक्सचर है। और उसके बाद ये पेंटल मैकेनिकल पेंसिल से जो है स्केचेस कुछ इस तरीके से। और ये देखिए, ये भी जो है आपके पास फिगर ड्राइंग के लिए। तो स्केचबुक में आप जो है जो मन करे आप वो जो है करते रहिए। फ्रेश पेज से हम शुरू करने वाले हैं। तो डोम्स की जो है दोस्तों मैंने यहाँ पर पेंसिल बॉक्स परचेज़ किया है क्योंकि सबसे सस्ता मार्केट में मिलता है। और क्वालिटी एक बार चेक कर लेते हैं इस पेंसिल की, क्योंकि मैंने डोम्स की पेंसिल दोस्तों आपको बताऊं अभी तक यूज़ नहीं की है, तो मेरे लिए भी ये जो है एक नई चीज़ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों क्वालिटी ये कुछ किस तरीके की है इस पेंसिलों की। वैसे मैं कहूँ अगर अपनी पॉइंट ऑफ व्यू से तो मुझे आ, अच्छी लग रही हैं पेंसिलें, कलर भी अच्छा है, यूनिक है। और प्राइसिंग जो है यहाँ पर वो आप देख सकते हैं फिफ्टी रुपीज़ जो है प्राइसिंग है। और इसके अंदर जो आपकी पेंसिलें हैं वो एच बी से लेकर के टेन बी तक आती हैं। तो एच बी पेंसिल से दोस्तों मैं स्टार्टिंग कर रहा हूँ। मैं सिर्फ सबसे पहले चीज़ जो करने वाला हूँ वो है लाइन। आप स्ट्रेट लाइन कुछ इस तरीके से बनाने की कोशिश करिए। अब शीट आपकी उबड़ खाबड़ हो सकती है नीचे से, उस वजह से लाइन आपकी थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है, बट उस चीज़ को इग्नोर करते हुए चलें। First to check the grade of your pencil. तो आप देख सकते हैं दोस्तों एच बी पेंसिल किस तरीके से चल रही है यहाँ पर। अब टू बी से हम जो है लाइन बनाएंगे, तो ये देखिए टू बी जो है हमारी काफ़ी ज़्यादा डार्क है एच बी के कंपेरिजन में। और बाकी देखिए निब का ना अपना अपना वो भी होता है कि लाइक किस तरीके से आप उसको यूज़ कर रहे हैं। ज़्यादा पॉइंटेड होगी तो वो दोस्तों पतली और बहुत ज़्यादा डार्क नज़र नहीं आएगी। अब ये हमारी फोर बी है, तो फोर बी का कंट्रास्ट I think video में दोस्तों आपको अच्छे से नज़र ना आ रहा हो, बट रियलिटी में जब मैं इसको चला रहा हूँ तो मुझे फोर बी डार्क नज़र आ रही है। अब सिक्स बी को हम यहाँ पर चला लेते हैं, जो कि ग्रेड वाइज काफ़ी ज़्यादा जो है डार्क पेंसिल है एच बी के कंपैरिजन में। तो आप देख सकते हैं कितना जो है डार्क की पेंसिल है। उसके बाद हमारे पास एट बी पेंसिल है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डार्क मानी जाती है दोस्तों, क्योंकि स्टेडलर की eight B, Faber Castell eight B, eight B मतलब काफ़ी ज़्यादा दोस्तों डार्क है, कंट्रास्ट लेवल हाई करने के लिए बहुत यूज़ होती है। एंड then उसके बाद हमारी बिल्कुल the king of darkness ten B हम जो है यूज़ कर रहे हैं, तो ये भी बहुत ज़्यादा डार्क हमारी यहाँ पर चल रही है। तो ये तो था हमारा दोस्तों लाइनों का पर्पस कि आप लाइनों को जो है हमेशा यूज़ करिए सबसे पहले पेंसिलों को कुछ भी शेड बनाने के लिए। सेकंड टर्म is tone, यानी कि हम शेडिंग के थ्रू देखते हैं कि पेंसिलों का जो ग्रेड है, आपको शायद लाइनों में वो चीज़ अच्छे से समझ में ना आई हो, बट आपको जब शेडिंग करना सीखना होता है दोस्तों, शेडिंग वो सेकंड प्रोसेस है जो आपकी ड्राइंग को रियलिटी जो है देता है। लाइक अगर आप रियलिस्टिक वर्क करना चाहते हैं so you need to improve your tone. Tone means जब आप इसको शेडिंग के तरीके से भी ट्रीट कर सकते हैं। लाइक जो मेरे बिगिनर दोस्त हैं मैं उनको बता दूं पहले ही, आप टोन टर्म का यूज़ करिए, चाहे तो आप शेडिंग का टर्म का यूज़ करिए अगर आप बिगिनर हैं तो। बट मैं इसके बीच में जो एक डिफरेंस है वो भी आप लोगों को समझाऊंगा अपनी वीडियो के थ्रू कि आप शेडिंग कब बोलिए, टोन कब बोलिए, राइट, और ग्रेड वगैरह जो भी चीज़ आप यूज़ करते हैं वो जो प्रोनाउंसिएशन है ना कि कौन सा वर्ड हमें यूज़ करना चाहिए वो भी मैं जो आपको बताऊंगा। तो शेडिंग के थ्रू आप देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से जो ग्रेड है वो हमारा जो है बढ़ता जा रहा है, हमारा स्केल जो है बढ़ता जा रहा है, राइट। तो ये वो चीज़ है दोस्तों जो आपको सिखाती है कि पेंसिलें डार्क होने के साथ साथ आपको टोनिंग वैल्यू यानी कि शेडिंग के डार्कनेस का वैल्यू आपको सिखाती है कि अगर कोई मीडियम एरिया है, आंखों के पास है, कोई चश्मा है, कोई बैकग्राउंड है, तो कौन सी पेंसिल आपके लिए बेटर ऑप्शन रहती है। तो और सिक्स बी दोस्तों देखिए मेरी पर्सनली फेवरेट पेंसिल है, क्योंकि मैंने बचपन से ही सिक्स बी पेंसिल को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया है, क्योंकि मेरे सीनियर्स ने, मेरे टीचर्स ने हमेशा मुझे ये बताया था कि आप सिक्स बी पेंसिल को जो है यूज़ करिए और सिक्स बी को इतना लाइट चलाइए कि वो एच बी जैसा इफेक्ट भी देना शुरू कर दे। टू बी, फोर बी, क्योंकि इसके नीचे ही आते हैं ये ग्रेड, तो आप सिक्स बी को ज़्यादा प्रेफर करिए। अब ये देखिए सिक्स बी के बाद हमारी जो है एट बी पेंसिल है, एट बी का कंट्रास्ट उससे ज़्यादा हाई हो गया है। अब इस चीज़ की जो प्रैक्टिस है ना दोस्तों, कि आप लाइनों की प्रैक्टिस और शेडिंग की प्रैक्टिस डे वन में मैं इसलिए आप दोनों आपको ये दोनों चीज़ें इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि दोस्तों शेडिंग और लाइनिंग ये दोनों चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं किसी भी आर्ट वर्क को रियल बनाने के लिए। उसके बाद के जो फंडामेंटल्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, बट अगर आपकी लाइनें अच्छी नहीं हैं, आपकी टोनिंग अच्छी नहीं है, तो दोस्तों आप अपने आर्ट वर्क को उस रियलिटी पर नहीं लेके जा सकते जहाँ तक कि आप Instagram पे या यूट्यूब पे दूसरे आर्टिस्टों के आर्ट वर्क्स को देखते हैं। So you if you want to improve your drawing then आपको जो है लाइन और शेडिंग पे काम करना पड़ेगा। एच बी, सिक्स बी और टेन बी, ये तीनों पेंसिलें दोस्तों मेन हैं, नोट कर लीजिएगा आप लोग जो मेरे बिगनर दोस्त हैं। ये तीनों पेंसिलें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपके पास two B, four B, eight B नहीं है, बट ये तीन पेंसिलें होनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इन तीनों से आप अच्छे से अच्छा आर्टवर्क जो है निकाल सकते हैं। तो एच बी अब मैं जो है शुरू करने जा रहा हूँ एच बी से काम। तो एच बी से अब मैं क्या करूँगा, मेन काम क्या होता है इन तीनों पेंसिलों में, देखिए एच बी आपका ना स्केचिंग का काम करती है। तो ये जो होल्डिंग की मेरी टेक्निक है कि भाई आप थोड़ा सा पीछे से पेंसिल को जो है पकड़ के रखिए सो that आपकी जो आ, स्केच है वो लाइट बने, एंड then उसके ऊपर आप जो अपनी डार्क शेडिंग, मीडियम शेडिंग और बाकी जो भी शेडिंग करनी है वो कर सके अच्छे से, राइट। तो ये देखिए स्केच करने के लिए हमेशा आप एच बी पेंसिल का यूज़ करें। एच बी मैं आप लोगों को नहीं बोलूँगा क्योंकि एच जो सिर्फ पेंसिल होती है वो कहीं ना कहीं आपके पेपर को भी डैमेज करती है, तो इसलिए आप एच ना यूज़ करके आप एच बी पेंसिल का यूज़ करें। Then उसके बाद इसमें अब मैं देखिए एच बी से शेडिंग करूँगा दोस्तों। एच बी से मैं एक लेवल तक की शेडिंग करूँगा जो कि इस ऑब्जेक्ट के बारे में है कि अगर आप अपनी लाइनें बना लेते हैं सही से तो सेकंड काम आपका शेडिंग ही होता है उस ऑब्जेक्ट को रियलिस्टिक बनाने का, जो कि मैंने अभी आपको बताई भी है बातें कि लाइन और टोन दोनों ही बहुत ज़रूरी चीज़ है आपके आर्ट वर्क के लिए। तो जितनी शेडिंग आपने कर ली है उतनी कर लेने के बाद अब आपको जब उसमें कंट्रास्ट वैल्यू और बढ़ाना पड़ेगा तो आप जो है अकॉर्डिंगली पेंसिल को यूज़ करते हुए चलिए। तो जितना कंट्रास्ट एच बी से बढ़ सकता है उतना बढ़ाइए। Then उसके बाद आप अपना सिक्स बी को यूज़ करना शुरू करिए दोस्तों। सिक्स बी और टेन बी को भी फिर हम इसी तरीके से ट्रीट करते हुए चलेंगे और देखेंगे कि ये ऑब्जेक्ट किस तरीके से चेंज होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि सिर्फ लाइनिंग ना कभी अट्रैक्ट नहीं कर सकती है दोस्तों।
लाइन सिर्फ आपको एक मैसेज के थ्रू जो है आ, कोई मैसेज कन्वे करने के काम आ सकती है, कोई चीज़ हिंट देने के काम आ सकती है, बट रियलिस्टिक अगर आपको करना है तो आपको कलरिंग या टोनिंग तो करनी पड़ेगी, जिसमें कि आपको डार्क, मीडियम और लाइट तीनों चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप एक ही पेंसिल से डार्क, मीडियम और लाइट शेडिंग नहीं कर पाते हैं, then this is your lacking point, you have to improve this lack point, because without this lacking point you can not go for the hyper realism art. आप अगर hyper realistic art, super realistic करना चाहते हैं, है ना, बहुत सारे रियलिस्टिक टर्म्स हैं, उन सब चीज़ों को अगर आप अचीव करना चाहते हैं तो आपको डार्क, मीडियम, लाइट एक ही पेंसिल के थ्रू चलाना सीखना होगा। मैं आने वाले वीडियोस में दोस्तों आपको ये भी सिखाऊंगा, ये पूरा वीक मेरा जो है आप लोगों के लिए है कि किस तरीके से आप एक फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ उन चीज़ों को दिमाग में रख के अपने आर्ट वर्क को इम्प्रूव कर सकते हैं। एंड I hope दोस्तों ये वीडियो आपको डेफिनेटली हेल्प कर रही होगी ये बात समझाने में कि आपको शेडिंग कितनी ज़रूरी है कोई रियलिस्टिक आर्ट वर्क बनाने के लिए और किस तरीके से आपको उसको इस्तेमाल करना चाहिए। टोनिंग करते वक्त ध्यान रखिए रिदम, रिदम का मतलब होता है जैसे दोस्तों सिंगिंग में होता है ना, सा रे गा मा पा धा नी सा, तो जो सात सुर है ना, सुर अगर सही तरीके से नहीं गाए जाते तो वो मज़ा नहीं आता। उसी तरीके से डार्क, मीडियम, लाइट शेडिंग अगर सही तरीके से नहीं की जाती ना तो दोस्तों आर्टवर्क को देखने में मज़ा नहीं आता। इसलिए हमेशा अपने रिदम ऑफ शेड को बनाए रखें और अपने आर्टवर्क को अच्छे से अच्छा आप रियलिस्टिक बनाएं। तो ये देखिए किस तरीके से हमने दोस्तों अपने एग्जाम्पल के थ्रू ये सीख लिया है कि किस तरीके से हमारा आर्टवर्क डार्क, मीडियम और लाइट शेडिंग की वजह से अच्छा बन सकता है, बहुत अच्छा बन सकता है। और आने वाले टाइम में I hope दोस्तों आप लोग भी इस बात का ध्यान रखेंगे और अपनी स्केचिंग, अपनी ड्राइंग को बहुत ही अच्छा करने की कोशिश करेंगे। और एच बी से दोस्तों आप जो है डेली बेसिस पे स्केच बनाते रहिए। स्केच का मतलब है आप Loomis face method, still life method, tree drawing, cup drawing, still life के कोई भी ऑब्जेक्ट उठा लीजिए, ये सब चीज़ें करते रहिए और बढ़िया तरीके से अपने आप को इम्प्रूव डेली बेसिस पे करते रहिए। तो ये देखिए जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि एक ही पेंसिल से आप जो है डार्क, मीडियम, लाइट के ग्रेड अच्छे तरीके से निकालना सीखिए। तो ये चीज़ आप करिएगा दोस्तों और मुझे बताइएगा ज़रूर।
So I I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। डे वन था आज आपका, अब डे टू हम जो है कल शुरू करेंगे और सीखेंगे कि किस तरीके से आपको डे टू में ध्यान रखना है बातों का। तो वीडियो को Like, Share और Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.